हेलो स्टूडेंट्स, हम Operating System के अंदर deadlock का चैप्टर डिस्कस कर रहे थे। इसमें आज जो हम टॉपिक पढ़ेंगे वो है banker's algorithm. चलिए स्टार्ट करते हैं। It is an algorithm used for deadlock avoidance. ये एल्गोरिथम बेसिकली हम deadlock avoidance के लिए इस्तेमाल करते हैं। Deadlock avoidance क्या है ये हम अपने लास्ट lecture के अंदर डिस्कस कर चुके हैं। अगर आपने वो lecture अभी तक नहीं देखा तो आपको ऊपर आई बटन में उसका लिंक नज़र आ रहा होगा, आप उस पर क्लिक करके वो lecture देख सकते हैं। सो, हम deadlock avoidance के लिए banker's algorithm इस्तेमाल करते हैं। It is less efficient than resource allocation graph algorithm. जब हमने deadlock avoidance को डिस्कस किया था तब हमने एक एल्गोरिथम पढ़ा था ResourceAllocation Graph, रैग। वो कह रहा है कि जो banker's algorithm है वो रैग एल्गोरिथम की निस्बत थोड़ा कम एफिशिएंट है, लेकिन it can be implemented in a system with multiple instances of each resource type. लेकिन जहाँ पर हमारे पास मल्टीपल इंस्टेंस होते हैं किसी रिसोर्स के, यानी कि आपके पास एक रिसोर्स है लेकिन उसके इंस्टेंस मल्टीपल हैं, वहाँ पर हम banker's algorithm का इस्तेमाल कर सकते हैं। एग्जाम्पल से समझें कि let's suppose आपके पास टेप ड्राइव है, ये एक रिसोर्स है। अगर आपके पास फाइव यूनिट्स हैं टेप ड्राइव्स के, यानी कि पांच टेप ड्राइव्स हैं, तो ये बेसिकली क्या है, मल्टीपल यूनिट्स हैं। इसी तरह से आपके पास प्रिंटर है और इसके तीन यूनिट्स आपके पास मौजूद हैं, तो यहाँ पर आपके पास रिसोर्सेज के मल्टीपल इंस्टेंसेस मौजूद हैं। तो ऐसी सिचुएशन के अंदर हम banker's algorithm का इस्तेमाल करते हैं। So it requires that each new process should declare the maximum number of instances of each required resource type. Banker's algorithm कहता है जो भी आपके पास न्यू प्रोसेस आएगा उससे हम मैक्सिमम नंबर ऑफ इंस्टेंसेस पूछ लेंगे कि उस प्रोसेस को कितने नंबर ऑफ रिसोर्सेज चाहिए। मिसाल के तौर पर आपके पास एक प्रोसेस आया है प्रोसेस वन, तो Operating System क्या करेगा, इसे पूछेगा कि कितनी टेप ड्राइव्स चाहिए और कितने प्रिंटर चाहिए। सपोज वो बताता है कि मुझे तीन टेप ड्राइव्स चाहिए, तो क्या हम इसे तीन टेप ड्राइव्स प्रोवाइड कर सकते हैं? जी हाँ, हमारे पास पांच यूनिट्स हैं तो मैं इसे तीन प्रोवाइड कर सकता हूँ। इस तरह से प्रिंटर, let's suppose वो कहता है मुझे दो चाहिए, तो क्या मैं दो प्रिंटर इसको प्रोवाइड कर सकता हूँ? कर सकता हूँ। तो it means ये भी पॉसिबल है। तो यहाँ पर हम बगैर किसी deadlock के इसको ये रिसोर्सेज प्रोवाइड कर सकते हैं। तो इस तरह से बेसिकली banker's algorithm वर्क करता है कि चेक करता है कि क्या रिसोर्सेज देने से हम अनसेफ स्टेट के अंदर तो नहीं चले जाते। अगर तो हम सेफ स्टेट में रहते हैं तो हम उसको रिसोर्स एलोकेट कर देंगे, अदरवाइज हम उसको रिसोर्स एलोकेट नहीं करेंगे।
सो banker's algorithm की प्रैक्टिकल एग्जांपल देखने से पहले इसके कुछ कॉन्सेप्ट्स आप समझ लें। The main focus of Banker's algorithm is to avoid circular wait. कि banker algorithm की टेक्निक ये होती है कि ये सर्कुलर वेट को अवॉइड करने की कोशिश करता है। सर्कुलर वेट क्या है ये भी हम अपने पिछले लेक्चर्स के अंदर डिस्कस करते आ रहे हैं, एक दफ़ा इसको दोबारा रिपीट करते हैं। लेट्स सपोज आपके पास दो प्रोसेसेस हैं, प्रोसेस वन और प्रोसेस टू, और दो रिसोर्सेज हैं, रिसोर्स वन और रिसोर्स टू। सपोज ये जो रिसोर्स वन है ये असाइन है प्रोसेस वन को, और ये जो रिसोर्स टू है ये असाइन है प्रोसेस टू को। तो अब अगर प्रोसेस वन रिक्वेस्ट करता है कि मुझे ये रिसोर्स टू चाहिए और प्रोसेस टू रिक्वेस्ट करता है कि मुझे ये रिसोर्स वन चाहिए, तो यहाँ पर अगर आप देखें तो एक सर्कल आपके पास बन जाएगा कि प्रोसेस वन रिसोर्स टू का वेट कर रहा है और प्रोसेस टू रिसोर्स वन का वेट कर रहा है। इसको आप कहते हैं सर्कुलर वेट। तो banker's algorithm की टेक्निक ये होती है कि ये जो सर्कुलर वेट है ये नहीं बनने देना, किसी भी तरीके से हमने इससे अवॉइड करना है तो हम deadlock से बच सकते हैं। तो इसकी इम्प्लीमेंटेशन देखने के लिए हमें सबसे पहले banker's algorithm का Data Structure समझना पड़ेगा। इसकी Data Structure के अंदर हम चार किस्म के वेक्टर्स इस्तेमाल करते हैं। पहला है अवेलेबल वेक्टर, सेकंड है मैक्स वेक्टर, थर्ड है एलोकेटेड वेक्टर और फोर्थ पे आता है need vector. One by one करके देखते हैं ये चारों वेक्टर्स क्या हैं। सबसे पहले है available vector. A vector that keeps track of the number of available resources of each type. ये vector basically number of available resources का ट्रैक रखता है कि आपके पास कितने रिसोर्सेज अवेलेबल हैं। मिसाल के तौर पर आपके पास ये तीन रिसोर्सेज हैं, टेप्स हैं, प्रिंटर है और ड्राइव्स हैं। तो इसके कितने नंबर आपके पास अवेलेबल हैं? लेट्स सपोज मेरे पास सेवन, थ्री और फोर ये नंबर अवेलेबल हैं। तो ये बेसिकली क्या कहलाएगा? ये आपका अवेलेबल वेक्टर कहलाएगा। इसके बाद मैक्स वेक्टर क्या कहता है? A matrix that defines the maximum demand of each process. ये बेसिकली डिमांड बताता है प्रोसेसेस की कि किसी भी प्रोसेस की मैक्सिमम डिमांड क्या है। सपोज आपके पास एक प्रोसेस आया है पी वन और वो डिमांड अपनी कुछ इस तरह से प्रोवाइड करता है, इसे तीन टेप्स चाहिए, दो प्रिंटर चाहिए और एक ड्राइव चाहिए। तो ये बेसिकली आपका क्या कहलाएगा? ये आपका मैक्स वेक्टर कहलाएगा। इस तरह से आपके पास और भी प्रोसेसेस यहाँ पर हो सकते हैं। थर्ड पे आपके पास है allocated vector, a matrix that shows the current allocation of resources to each process. ये बेसिकली बताता है कि आपने मौजूदा यानी करंटली कितने रिसोर्सेज एलोकेट किए हुए हैं। मिसाल के तौर पर ये प्रोसेस पी वन हमारे पास है, अब हमने इसको कोई ना कोई रिसोर्सेज एलोकेट किए होंगे, कितने किए हैं ये बेसिकली ये वेक्टर हमें बताएगा। सपोज हमने दो टेप्स, एक प्रिंटर और एक ड्राइव इसको एलोकेट की हुई है, तो ये आपके पास एलोकेटेड वेक्टर कहलाएगा।
लास्ट पे आपके पास है a matrix that indicates the remaining resources needs of each process. ये बेसिकली बताता है कि हर प्रोसेस को कितने रिसोर्सेज मज़ीद चाहिए। यहाँ पर अगर हम देखें तो हमने इस पी वन को ये रिसोर्सेज असाइन किए थे और इसकी डिमांड ये वाली थी, तो इन दोनों को माइनस करने से हमारे पास पता चल जाएगा कि पी वन को कितने रिसोर्सेज मज़ीद चाहिए। यहाँ पर वेक्टर कुछ इस तरह से बनेगा, थ्री से टू माइनस किया वन, टू से वन माइनस किया वन, वन से वन माइनस किया ज़ीरो। तो ये आपके पास वेक्टर हमें बता रहा है कि वन वन ज़ीरो रिसोर्सेज मज़ीद प्रोसेस वन को चाहिए। तो ये चार वेक्टर्स की मदद से हम banker's algorithm को इम्प्लीमेंट करते हैं। एक रियल लाइफ एग्जांपल की मदद से समझते हैं। Suppose there are three processes P naught, P one and P two, ये तीन प्रोसेसेस हमारे पास हैं and three resources A, B and C, और ये तीन रिसोर्सेज हमारे पास हैं। लेट्स सपोज हमारे पास जो अवेलेबल रिसोर्सेज हैं वो कुछ इस तरह से हैं कि ए हमारे पास टेन है, बी हमारे पास फोर है और सी हमारे पास सिक्स है। अब हम इसके तमाम वेक्टर्स डिफाइन करेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे मैक्स कि हमारे प्रोसेसेस की डिमांड क्या है। सपोज जो पी नोट है वो डिमांड कुछ यूँ करता है कि उसे सेवन फोर थ्री रिसोर्सेज चाहिए। पी वन की डिमांड ये है और पी टू की डिमांड ये है। अब ये तो आ गई हमारी डिमांड्स। अब इनिशियली हमने इनको कोई ना कोई रिसोर्सेज एलोकेट करने हैं। तो ये हमारे पास स्टेप बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो banker's algorithm डिसाइड करता है कि हमने किस प्रोसेस को कितने रिसोर्सेज इनिशियली असाइन करने हैं, क्योंकि इसी की बेस के ऊपर हमने चेक करना है कि क्या हमारा सिस्टम सेफ स्टेट के अंदर है या अनसेफ स्टेट के अंदर है। हमने यहाँ पर रिसोर्सेज कुछ इस तरह से एलोकेट करने हैं कि हमारा जो सिस्टम है वो सेफ स्टेट के अंदर रहे। सो, मैं कहता हूँ कि पी नोट को मैंने ये रिसोर्सेज असाइन किए हैं टू ए, वन बी और ज़ीरो सी। पी वन को जो मैं रिसोर्सेज असाइन करता हूँ वो कुछ यूँ हैं और पी टू को ये वाले रिसोर्सेज असाइन करता हूँ। ये स्टेप बेसिकली हमारा banker's algorithm डिसाइड करता है कि किस प्रोसेस को कितने रिसोर्सेज देने हैं ताकि हमारी जो deadlock है वो क्रिएट ना हो और हम सेफ स्टेट के अंदर रहें। किस तरह से वो आगे हम इसको डिस्कस करते हैं। तो अगर हम इन प्रोसेसेस को ये एलोकेशन करते हैं तो अब इनकी नीड क्या होगी। हमने पता है हमने इस मैक्सिमम से इस एलोकेटेड को माइनस कर देना है तो हमारे पास नीड आ जाएगी। तो प्रोसेस नोट की जो नीड है वो कुछ यूँ बनेगी कि सेवन ए इसको रिक्वायर्ड थे, हमने इसको दो असाइन किए तो हमारे पास बच गया फाइव। इस तरह से फोर बी इसको रिक्वायर्ड थे, हमने इसको वन असाइन किया तो बच गया थ्री। इस तरह से थ्री सी रिक्वायर्ड थे, हमने इसको कोई भी सी असाइन नहीं किया तो ये थ्री का थ्री वैसे का वैसे आ गया। इस तरह से प्रोसेस पी वन और पी टू के जो नीड है वो ये आ जाएगी।
अब जब हमने ये सारे रिसोर्सेज को एलोकेट किए तो हमारे पास ये जो अवेलेबल वेक्टर है ये चेंज हो जाएगा, क्योंकि अब तो हमारे पास ये रिसोर्सेज अवेलेबल नहीं है, हमने कुछ इसमें से एलोकेट भी किए हैं। तो हमारे पास अपडेटेड जो अवेलेबल वेक्टर है वो क्या होगा, यहाँ पर देखिए हमारे पास टेन ए से हमने यहाँ पर three two five seven seven allocate कर दिए हैं, तो बाकी क्या बच गए थ्री। इस तरह से हमने टू बी एलोकेट किए हैं, तो फोर में से टू निकाला टू, और टू हमने सी एलोकेट किए थे तो सिक्स में से टू माइनस किया फोर। सो ये हमारे पास अपडेटेड अवेलेबल वेक्टर होगा। अब हमने नेक्स्ट अपने प्रोसेसेस को जो रिमेनिंग उनको रिसोर्सेज चाहिए वो एलोकेट करने हैं। तो हमारे पास नीड ये है और अवेलेबल वेक्टर ये है। तो अब हम वन बाय वन करके चेक करेंगे कि हम इन तीनों प्रोसेसेस में से किसको एंटरटेन कर सकते हैं। सबसे पहले हम पी नोट को लेंगे और इसकी वैल्यू यहाँ पर लिखते हैं फाइव थ्री थ्री, ये इसको रिसोर्सेज रिक्वायर्ड है। अब इसका कंपैरिजन करेंगे अवेलेबल वेक्टर से कि ये लेस देन है क्या अवेलेबल वेक्टर से। तो अगर आप यहाँ पर देखें, इसे कंपेयर करें तो आपको फर्स्ट में नज़र आ जाएगा कि फाइव जो है वो लेस देन नहीं होता थ्री से। तो इट मीन्स आपकी ये जो कंडीशन है ये तो फॉल्स हो जाएगी, यानी हम प्रोसेस नोट को अकोमोडेट नहीं कर सकते, ये प्रोसेस अभी एग्जीक्यूट नहीं हो सकता क्योंकि हमारे पास अवेलेबल जो रिसोर्सेज हैं वो कम है। अब हम पी वन की तरफ चले जाएंगे, पी वन की वैल्यूज़ को कंपेयर करते हैं अवेलेबल वेक्टर के साथ, तो आपको यहाँ पर क्लियरली नज़र आ रहा है कि ये जो रिक्वायर्ड रिसोर्सेज हैं ये लेस देन हैं अवेलेबल रिसोर्सेज से, यानी कि हम इस रिक्वेस्ट को एंटरटेन कर सकते हैं। यानी कि आपका पी वन जो है उसको तमाम के तमाम रिसोर्सेज मिल जाएंगे और ये अपनी एग्जीक्यूशन परफॉर्म कर सकता है। सपोज इसको रिसोर्सेज हमने प्रोवाइड किए और ये कंप्लीट होने के बाद तमाम के तमाम रिसोर्सेज रिलीज कर देगा। Suppose P one complete and return all of their resources, P one complete हुआ और उसने अपने तमाम रिसोर्सेज रिटर्न कर दिए। अब जब ये रिसोर्सेज रिटर्न कर देगा तो आपके पास ये जो अवेलेबल रिसोर्सेज हैं ये अपडेट हो जाएंगे, यानी इसमें ऐड हो जाएगा जो हमने रिसोर्सेज इसको स्टार्टिंग में एलोकेट किए थे वो कुछ यूँ थे टू वन ज़ीरो। तो जब ये ऐड होंगे तो आपके पास न्यू जो अवेलेबल वेक्टर आएगा फाइव थ्री और फोर, यानी कि ये रिसोर्सेज हमारे पास अब अवेलेबल हैं। सो, हमारे पास अपडेटेड सिचुएशन ये होगी कि अब हमारे पास दो प्रोसेसेस रह जाएंगे, पी नोट और पी टू, क्योंकि पी वन तो कंप्लीट हो चुका है और अवेलेबल रिसोर्सेज कुछ यूँ होंगे। अब हम दोबारा से पी नोट लेंगे, इसकी वैल्यूज़ को कंपेयर करेंगे अवेलेबल वेक्टर के साथ। तो जब कंपेयर किया तो हमें पता चला कि अब हम इस रिक्वेस्ट को इंटरटेन कर सकते हैं, हमारे पास इतने रिसोर्सेज अवेलेबल हैं कि हम पी नोट को चला सकें। तो अगेन पी नोट कंप्लीट चलेगा और कंप्लीट चलने के बाद ये अपने तमाम के तमाम रिसोर्सेज को रिटर्न कर देगा। जब ये रिटर्न करेगा तो ये जो अवेलेबल वेक्टर के अंदर जो हमने ऐसे रिसोर्सेज इनिशियली असाइन किए थे वो ऐड हो जाएंगे। जब हम इसको ऐड करेंगे तो हमारे पास अपडेटेड वेक्टर आ जाएगा सेवन फोर फोर।
तो अब हमारी सिचुएशन ये होगी कि ये हमारे पास अवेलेबल रिसोर्सेज हैं और एक प्रोसेस हमारा रहता है P2। अब अगर आप चेक करें आपको क्लियरली पता चल रहा होगा कि अब हम P2 को भी रन कर सकते हैं क्योंकि हमारे पास रिसोर्सेज अवेलेबल हैं। तो फाइनली आपके तमाम के तमाम जो प्रोसेसेस हैं वो एग्जीक्यूट हो जाएंगे P2 को एग्जीक्यूट करने के बाद। So all processes completed without any deadlock. So banker algorithm की वजह से हमारे पास कोई भी deadlock नहीं आया और हमारे जो रिसोर्सेज थे वो बड़े अच्छे तरीके से यूटिलाइज हुए। और यहाँ पर सबसे जो मेन हमारा स्टेप था वो था जब हमने इनिशियली रिसोर्सेज को असाइन किया, और वो जो वेक्टर्स कुछ हमने इस तरह से बनाए थे, ये अवेलेबल था, ये मैक्स था, ये एलोकेशन थी। ये जो एलोकेशन वाला मैट्रिक्स है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट मैट्रिक्स है जो कि banker algorithm डिसाइड करता है कि स्टार्टिंग में हमने इस तरह से इन प्रोसेसेस को एलोकेशन करनी है कि हम सेफ स्टेट के अंदर रहें, हमारा deadlock ऑकर ना हो। सो, इस तरह से बेसिकली banker's algorithm वर्क करता है। आई होप आप क्लियर हो गया होगा कि deadlock अवॉइडेंस क्या है और banker's algorithm की मदद से हम deadlock अवॉइडेंस को परफॉर्म किस तरह से कर सकते हैं। आज तो इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट lecture के अंदर। Thank you very much.